नमस्कार साथियों, Nirmana Classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। महासागरीय धाराओं की दो क्लासेज हो चुकी हैं, कॉन्सेप्ट हम समझ चुके हैं। अब उसके अगले चरण में चलते हैं, क्योंकि यहाँ लिस्टिंग से नहीं मतलब है कि लिस्ट बना लें, जैसा कि आप लोगों के पास लिस्ट उपलब्ध रहती है जलधाराओं की, उससे नहीं मतलब है। किन्हीं जलधाराओं का एरिया क्या है, क्या प्रभाव पड़ रहा है, क्या महत्व है, इन सब बातों को भी हमें जानकर चलना है, क्योंकि अब जलधाराओं से जो प्रश्न आ रहे हैं वो सिंपली इन चीज़ों को फोकस करते हुए आ रहे हैं, इसलिए आपको मेंटेन करके चलना अनिवार्य है। तो देखते हैं क्या-क्या है। हमें प्रारंभ करना है आज उत्तरी अटलांटिक महासागर की जलधाराओं के बारे में। तो पहले हम देखेंगे उत्तरी अटलांटिक महासागर की क्या स्थिति है। कमोबेश आपका चित्र बना हुआ है, फिर भी एक बार हम बड़े मैप में देख लेते हैं उत्तरी महासागर, उत्तरी अटलांटिक महासागर की क्या स्थिति है, ताकि उसकी जलधाराओं को समझना हमारे लिए आसान हो जाए। ये आपका वर्ल्ड का मैप है। उत्तरी अटलांटिक महासागर मतलब ये है, इसके इस महासागर के पश्चिम में आप देखिए उत्तर अमेरिका, दक्षिण पश्चिम में आप दक्षिण में देखिए अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका आ रहा है, पश्चिम में अफ्रीका और यूरोप आ रहे हैं। ठीक है, जीरो अंश इक्वेटर आपकी यहाँ से गुजर रही है, जीरो अंश इक्वेटर आपकी यहाँ से गुजर रही है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के, कुल मिलाकर के आपको ये जानना है कि यहाँ जलधाराएँ, तो जीरो अंश इक्वेटर पर जब हम आएंगे, ठीक है, जीरो अंश इक्वेटर पर आने पर हमें क्या मिलता है, उत्तरी अटलांटिक महासागर की धाराएं अभी हम पढ़ेंगे। ये ऐसे आगे बढ़ती हैं, दो भागों में विभक्त होकर के ये उनका एरिया रहता है, फिर यहाँ से वापस आकर के फिर यहाँ मिल करके इस तरह से, ये देखिए एक सिंपल सर्किल के रूप में मार्क है आपका, इस तरह से निर्माण हो जाता है। इसे आपको मेंटेन करके चलना है। यहाँ पर आपके वेस्ट इंडीज हैं, ये आपका मैक्सिको की खाड़ी है, ये आपका फ्लोरिडा है, ठीक है, ये आपका न्यू फाउंडलैंड है, ये आपका पेपिन की खाड़ी लेब्राडोर सागर है, ग्रीनलैंड, आइसलैंड, ठीक है, नॉर्वे, फ्रांस, स्पेन, कनारी द्वीप, इन्हीं सब का जो है नाम केपवर्दे, इन्हीं सब का नाम आपका चर्चा में आना है। तो आना है तो मोटी मोटा आपने देख लिया, आप अपनी एटलस के साथ रहिए, एटलस में देखते रहिए, आसान हो जाएगा, एक बार में ही बात भी समझ में आ जाएगी और याद भी हो जाएगा। तो लगभग में आपका एक चित्र भी बना हुआ है, तो हम देखते हैं क्या है।
उत्तरी अटलांटिक महासागर की जलधाराओं में जाएंगे तो पहला है उत्तरी विषुवत रेखीय जलधारा। अगर हम उत्तरी विषुवत रेखा यानी कि ये इक्वेटर है, इसका जो नॉर्थ हिस्सा है, उत्तरी हिस्सा है, यहाँ पर हमें उत्तरी विषुवत रेखीय जलधारा मिलेगी। अब इसकी दिशा जो है ये है, यानी कि हमने पिछली क्लास में यह समझा था कि पृथ्वी का जो रोटेशन है पश्चिम दिशा से पूर्व दिशा की ओर है, तो ये स्थलखंड तो पश्चिम से पूर्व की ओर आगे बढ़ गए, लेकिन जो जल था इसमें जड़त्व का बल कम होता है, कम लगता है, इसलिए ये पीछे टकरा गया। ऐसा अपने समझने के लिए भी हमने पढ़ा था और कई प्रभावों के बारे में पढ़ा था। तो ये जल आपका दिशा क्या है, पश्चिम, पूरब से पश्चिम की ओर आ रहा है। जब पश्चिम की ओर आ रहा है तब क्या होता है, इसमें पृथ्वी का घूर्णन और व्यापारिक हवाओं का प्रभाव है। ठीक है, यानी कि पृथ्वी जो है आपकी, उसकी घूर्णन आप जानते हैं वेस्ट टू ईस्ट है ये, और जो व्यापारिक हवाएं हैं, व्यापारिक हवाएं जिन्हें आप ट्रेड विंड्स कहते हैं, उसकी दिशा पूर्व से पश्चिम की ओर है। ये बातें भी आपकी प्रश्न हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। एरो बता रहा है कि वो हवाएं कहाँ बहती होंगी इनके प्रभाव में, यानी उल्टी दिशा में पृथ्वी चल रही है तो जल पीछे की ओर भग रहा है और व्यापारिक हवाएं उसका साथ दे रही हैं। इनके प्रभाव के कारण दक्षिण अमेरिका के पूर्वी तट पर टकराती है, यानी कि ये दक्षिण अमेरिका है, ये इसका पूर्वी तट है, पूर्वी तट है, यहाँ पर टकराती हैं। ठीक है, यानी ब्राज़ील और उसके उत्तरी हिस्से में टकराती हैं। ठीक, टकराने के बाद क्या होता है, ये दो धाराओं में विभक्त हो जाती हैं, एक नंबर और दो नंबर लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पर दो धाराएं बन जाएंगी। ठीक, ये एक नंबर से सो है, ये दो नंबर से सो है, दो धाराएं बन जाएंगी आपकी। ठीक है, इन दो धाराओं में पहली एंटलीज गर्म धारा है जो वेस्ट इंडीज के पूर्व से बहती है, ये आपकी एंटलीज है, एंटलीज जलधारा है जो इस वेस्ट इंडीज के पूरब दिशा से बहते हुए जा रही है। आप एटलस देखेंगे तो वेस्ट इंडीज कैरेबियन द्वीप समूह आपको स्पष्ट तौर पर दिखाई देंगे, उनके पूरब दिशा से बहती हुई जा रही है। दो नंबर जलधारा कैरेबियन सागर होते हुए यूकाटन चैनल तक जाती है। तो आप देखेंगे कि वेस्ट इंडीज के पास यहाँ पर कैरेबियन सागर है और यह आपका यूकाटन चैनल है, यूकाटन जलसंधि है, और ये आपकी मैक्सिको की खाड़ी है, ये आपकी मैक्सिको की खाड़ी है, गल्फ ऑफ मैक्सिको है। तो गल्फ ऑफ मैक्सिको और कैरेबियन सागर को जोड़ने वाली जो जल संधि है उसी को हम यूकाटन चैनल कहते हैं। यह भी आपका प्रश्न है। तो यहाँ यूकाटन चैनल तक वो पहुँच जाती है दो धाराओं में विभक्त होकर के, यानी कि भूमध्य रेखीय क्षेत्र में जो उत्तरी, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध वाली, उत्तरी अक्षांश वाली आपकी जलधाराएं हैं, पूर्वी तट दक्षिण अमेरिका से टकरा करके दो धाराओं में विभक्त होकर के एक वेस्ट इंडीज के पूरब से होकर जा रही है, एक अंदर की ओर कैरेबियन सागर होते हुए यूकाटन चैनल होते हुए मैक्सिको की खाड़ी में चली जा रही है। यहाँ तक हमारा हो गया। अगली जो बड़ी जलधारा है यानी कि उत्तर विषुवतीय जलधारा कहाँ तक बनी? यहाँ तक बनी, ठीक है, उत्तर विषुवतीय जलधारा यहाँ तक बनी, ठीक। इसके बाद दूसरी है खाड़ी की धारा गल्फ स्ट्रीम, ठीक है। तो गल्फ स्ट्रीम के बारे में क्या लिखा है? उत्पत्ति मैक्सिको की खाड़ी से हुई, यानी कि यहाँ पर जल बढ़ रहा है, जल का अमाउंट यहाँ पर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, यहाँ ऊंचाई बढ़ती गई, ऊंचाई बढ़ती गई, तो इधर से जलधारा आ रही है तो इधर से ही निकलेगी, इधर से भी आ रही है, इधर से भी निकलेगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपका, ठीक है, ये इधर की ओर पहुंचती है तो इसे गल्फ स्ट्रीम कहा गया क्योंकि इसकी उत्पत्ति जो हो रही है वो मैक्सिको की खाड़ी में हो रही है। मैक्सिको की खाड़ी में जल की मात्रा बढ़ जाने के कारण, ऊंचाई बढ़ जाने के कारण यहाँ से एक नई जलधारा उत्पन्न हो रही है। यहाँ का कारण अलग है इसलिए इस जलधारा को हमने अलग रखा, यहाँ का कारण अलग है इसलिए इस जलधारा का हमने अलग नाम रखा। और आप जानते हैं पिछली क्लास में आपने पढ़ा है कि निश्चित दिशा निश्चित सीमा तक, तो इसकी सीमा यहाँ गई और इसकी सीमा यहाँ से शुरुआत हो रही है, ठीक है। गल्फ स्ट्रीम नाम दिया गया। तीन धाराओं में बांटकर पढ़ा जाता है इसको, यानी कि जो गल्फ स्ट्रीम का निर्माण मैक्सिको की खाड़ी में हो रहा है जिसकी वजह से गल्फ नाम दिया गया, गल्फ स्ट्रीम नाम दिया गया। इसको तीन भागों में बांटकर पढ़ा जाता है। पहला भाग है फ्लोरिडा धारा, ठीक है, तीस अंश के पास से एंटिलीज भी मिल जाती है। आप जानते हैं यह जो हिस्सा है, ठीक है, आपका यह जो हिस्सा है ये, इसे आप फ्लोरिडा नाम से जानते हैं। यूएसए में आप देखेंगे तो यूएसए में एक पूंछ लटकी हुई है जिसे आप फ्लोरिडा नाम से जानते हैं।
और इसी फ्लोरिडा के यहाँ बिल्कुल जहाँ से लटकना शुरू हुआ, यहीं 30 डिग्री नॉर्थ एक्सिस पाई जाती है, ठीक है। तो मैक्सिको की खाड़ी से जो गल्फ स्ट्रीम निकली, यहाँ पर इसका नाम क्या है? फ्लोरिडा जलधारा है। और ये एंटिलीज आकर के मिल जाती है, यहाँ 30 अंश के पास मिल गई, ठीक है। मैक्सिको के खाड़ी से निकली हुई गल्फ स्ट्रीम फ्लोरिडा के बगल में फ्लोरिडा के पूर्वी तट पर बह रही है, तब इसका नाम फ्लोरिडा जलधारा है, नंबर एक वाला। और 30 अंश के आसपास एंटिलीज भी आकर के मिल गई, यानी कि दो ओर से जब जल मिल गया तो जाहिर सी बात है फिर एक बड़ी जलधारा का निर्माण हो गया। और बड़ी जलधारा को आप करंट नहीं कहते हैं, स्ट्रीम कहते हैं, पिछली क्लास में आपने पढ़ा है। तो इसका नाम अब क्या पड़ गया दूसरे नंबर पर? गल्फ स्ट्रीम। यानी कि टोटल तो गल्फ स्ट्रीम हम जान रहे हैं, बांट कर भी पढ़ेंगे तो गल्फ स्ट्रीम, यहीं पर आपका हेटरास अंतरीप है, ठीक है, हेटरास केप है यहाँ पर, यही फ्लोरिडा के 30 अंश के पास हेटरास केप है। और यहां से यहां ग्रांड बैंक आपका है, यहां तक इसका नाम क्या जाना जाएगा? गल्फ स्ट्रीम, ठीक। यहां तक फ्लोरिडा, यहां तक, ठीक है, कैरेबियन सागर की जलधारा, यहां पर यहां तक एंटिलीज जलधारा, सब मिलकर के क्या बन गई? गल्फ स्ट्रीम बन गई। हेटरास अंतरीप से ग्रांड बैंक तक जा रही है, यानी कनाडा के बॉर्डर तक जा रही है। तो आप देखेंगे कनाडा यूएसए का बॉर्डर यहीं आसपास है, यहां तक जा रही है, इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक। फिर 40 अंश के निकट लेब्राडोर ठंडी जलधारा मिलती है, ठीक है। आप यहां पर आपका लेब्राडोर सागर है, यहां पर आपका आप अगर देखेंगे तो लेब्राडोर सागर है। तो इस ग्रांड बैंक न्यूफाउंडलैंड के पास, ठीक है, 40 डिग्री 40 अंश अक्षांश अगर आप देखेंगे तो लगभग यहीं पर आएगा, ठीक है। इधर से कोई जलधारा आ रही है, इधर से कोई जलधारा लेब्राडोर सागर होते हुए आ रही है और यहाँ ग्रांड बैंक के पास 40 डिग्री के पास इससे मिल जाती है। अब यह बहुत गर्म जलधारा है, ये बहुत ठंडी जलधारा है, यहाँ आकर मिल रही हैं। तापमान व्युत्क्रमण हो जाएगा इस एरिया में, इन्वर्सन ऑफ टेम्परेचर हो जाएगा इस एरिया में, इन्वर्सन ऑफ टेम्परेचर हो जाएगा। और यहीं पर आपका ये जो प्रायद्वीप द्वीप समूह दिख रहा है, इसी का नाम है न्यू फाउंडलैंड। ठीक है, आप देख रहे होंगे तो आपको दिख रहा होगा न्यू फाउंडलैंड। और न्यू फाउंडलैंड के पास घना कोहरा हो गया। क्यों? गल्फ स्ट्रीम के साथ जलवाष्प जा रही है गर्म जलधारा के साथ, ठंडी वाली जलधारा लेब्राडोर जलधारा आकर के जलवाष्प को ठंडा कर देगी तो संघनन शुरू हो जाएगा, कंडेंसेशन शुरू हो जाएगा, तो कोहरा बादल जैसी स्थिति बन जाएगी। और यही ग्रांड बैंक है, मछलियों का बैंक, यानी मछलियों के प्रजनन के लिए एक आदर्श स्थिति मिल गई। साथ ही साथ ये जो जलधारा ठंडी वाली आ रही है, ये अपने साथ आइसबर्ग भी लेकर के आती है। यही टाइटैनिक डूबा था, ठीक है, पिछली क्लास में मैंने बताया है, यही टाइटैनिक डूबा था। ये जो आइसबर्ग लेके आ रही हैं, इस आइसबर्ग में प्लैंकटन्स होते हैं जो मछलियों का आहार होते हैं। तो प्रजनन की आदर्श अवस्था और आहार की व्यवस्था हो जाए तो बैंक ही मिलेगा, ठीक है, रिटेल नहीं मिलेगा, खुदरा नहीं मिलेगा, स्टॉक मिलेगा, मछली बैंक यहाँ पर बन जाता है। सारी चीजों को जोड़ करके आपसे पूछेगा, इस बात को आपको जानना है। तो ग्रांड बैंक तक पहुंच गए, घना कोहरा छा गया न्यू फाउंडलैंड के पास। फिर इस धारा पर कुछ प्रभाव पड़ेगा, चाहे उत्तरी ध्रुव की ओर, जब भी एटमॉस्फेयर हमें पढ़ना बाकी है, एटमॉस्फेयर पढ़ेंगे तो ध्रुवों की ओर पछुआ हवाएं बहुत प्रभावी होती हैं। तो पछुआ हवा ये भी पश्चिम से पूर्व की दिशा में चलती है और अर्थ रोटेशन भी पश्चिम से पूर्व है और आपका कोरियोलिस बल भी पश्चिम से पूर्व की ओर लग रहा है। तो यह जलधारा क्या होगा, पूर्व की ओर विक्षेपित हो जाएगी, यानी कि यह जलधारा पूर्व दिशा की ओर विक्षेपित हो जाएगी। अब इसे कहेंगे हवा के प्रवाह प्रभाव से जो जलधाराएं बनती हैं, पिछली क्लास में आपने पढ़ा, उसे ड्रिफ्ट कहा जाता है। देखिए फ्लोरिडा करंट छोटी जलधारा, गल्फ स्ट्रीम बड़ी जलधारा, हवा के प्रभाव से बनने वाली जलधारा, ठीक है, ड्रिफ्ट कहा जाता है, पिछली क्लास में आपने पढ़ा है। तो यहां पर क्या बन गया, यहां पर बन गया उत्तरी अटलांटिक गर्म प्रवाह यानी ड्रिफ्ट। ये कितना आसान है, लिंक पूरा बना हुआ है, कितना आसान है, ठीक है। ये नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बन गया, ड्रिफ्ट हो गया। अब ये दो शाखाओं में है, एक है इसकी उत्तरी शाखा यानी ये नॉर्थ है आपका नॉर्थ की ओर, और ये ईस्ट है आपका ईस्ट की ओर। अब कैसे, नॉर्वे, तो आप जानते हैं यहां पर ब्रिटिश जो आपका आइसलैंड है, इसी के पास यहां पर नॉर्वे, फिनलैंड आदि हैं।
यहाँ पर नॉर्वे है, ठीक है, इस बात को आप जानते हैं। तो एक एक जलधारा, नॉर्वे गर्म जलधारा एक इधर को चली गई, ये गर्म है नॉर्वे वाली जलधारा, ठीक है। इरमिंगर गर्म है आइसलैंड के दक्षिण में, ये आपका आइसलैंड है, एक जलधारा इधर चली गई, ठीक है, आइसलैंड के दक्षिण से होते हुए चली गई, ये इरमिंगर है आपकी। पूर्वी शाखा फ्रांस स्पेन के तट पर पहुंच गई, ये पहुंच गई, ठीक है, और ये पहुंच गई तो ये भी जो दो दल जलधाराओं में बट गई, एक तो जलधारा सीधा पहुंच गई, ये बिस्के की खाड़ी है। फ्रांस में आप देखेंगे तो आपको स्पष्ट बिस्के की खाड़ी दिखाई देगी। तो एक जलधारा तो बिस्के की खाड़ी में एंट्री कर गई, लेकिन जब इधर जल लगातार जा रहा है तो कुछ वापसी भी होगी, तो उसके दबाव में एक जलधारा इधर मुड़ गई, जिसको हम कनारी जलधारा कहते हैं, जो कि मडीरा द्वीप से केपवर्दे तक है। तो मडीरा द्वीप से केपवर्दे अगर हम देखना शुरू करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, यहां पर मडीरा मिलेगा, यहां पर कनारी मिलेगा, कनारी द्वीप समूह, यहां पर केपवर्दे मिलेगा। आप अफ्रीका के पश्चिमी तट में, उत्तरी पश्चिमी तट पर अगर आप देखेंगे तो मडारी, कनारी और केपवर्दे तीनों द्वीप समूह आपको दिखाई देंगे। और इसी कनारी द्वीप समूह के नाम पर इस जलधारा का नाम भी कनारी द्वीप समूह रख दिया, कनारी जलधारा रख दिया गया। और ये आकर के अब कहां पर मिल जा रही है, उत्तरी विषुवत रेखीय, ठीक है, जो आपकी गर्म जलधारा थी, इससे आकर के मिल गई। यानी कि यह ठंडी जलधारा है, ठंडी जलधारा है। क्यों ठंडी जलधारा है? क्योंकि आप जानते हैं, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं कि ये ध्रुव की ओर से आ रही है, ठीक है। इधर जो जलधाराएं जा रही हैं वो साइड साइड से वापसी लेकर के भी आ रही हैं, ठीक है, और वापसी लेकर के आ रही हैं तो जाहिर सी बात है वापस आ आ करके ठंडक भी उत्पन्न करती रहेंगी। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अब वहीं लेब्राडोर जलधारा ठंडी है तो आप जानते हैं कि यहाँ पर बेफिन की खाड़ी है, बेफिन की खाड़ी है और यहाँ पर न्यू फाउंडलैंड है, यहीं से आ रही है, तो ये भी ठंडी जलधारा है, ठीक है। सिंपल देखिए, सिंपल कितना आसान है, ठीक, कैसे कैसे आसान है।
वेस्ट इंडीज के पास एंटिलीज है, फ्लोरिडा के पास फ्लोरिडा है, मैक्सिको की खाड़ी से बन रही है गल्फ स्ट्रीम है, ठीक है, पश्चिमी हवा के दबाव में है तो ड्रिफ्ट है, लेब्राडोर सागर से आ रही है तो लेब्राडोर करंट है, ठीक है, नॉर्वे की ओर जा रही है तो नॉर्वे करंट है, बिस्के की खाड़ी में जा रही है आपकी तो <clears throat> रेनेल जलधारा है, ये रेनेल है, रेनेल है, और कनारी द्वीप समूह के पास से आ रही है तो वो कनारी जलधारा है। नाम भी बहुत नहीं रटना है, कुछ नामों को याद करना है तो कुछ लोकल स्थानों के नाम पर ही नाम है, आसान हो जाएगा, ठीक है। ये एक सर्किल का निर्माण हो गया, एक सर्किल का निर्माण हो गया, यानी कि कई नदियों जितना प्रवाह ये ऐसे बहता रहता है, ऐसे बहता रहता है। और पिछली क्लास में मैंने लाभ हानि में महत्व में मैंने बताया था, अगर आपको याद हो पिछली क्लास आप देखिएगा, तो यही जो नॉर्वे वाली जलधारा जा रही है ये इधर से यहीं चली जाती है, तो यहीं पर रसिया का मुरमुंस्क बंदरगाह मिलता है, और मुरमुंस्क बंदरगाह देखिए नॉर्थ पोल के पास पहुंच गया, नॉर्थ अटलांटिक सब सर्किल को भी पार कर गया है, यानी बिल्कुल उत्तरी ध्रुव के करीब में है, और फिर भी वो बंदरगाह वर्ष भर खुला रहता है, फिर भी वो बंदरगाह वर्ष भर खुला रहता है। यही जलधारा गर्म वाली जाकर के वहां की बर्फ को पिघला देता है। यही जलधारा गर्म वाली आती है, इंग्लैंड में मैच चल रहा है, चल रहा है, तब तक बारिश शुरू हो जाती है। क्यों? गर्म जलधारा के साथ जलवाष्प भी होती है। सारी जलवाष्प यहाँ नहीं खत्म हो गई, जो बची हुई है वो यहाँ सब बारिश बारहों महीने। जब आप धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए अपने कॉन्सेप्ट में आगे चलेंगे तो आप पहुंचेंगे जब अंतिम हिस्से में क्लाइमेट पढ़ने, तो क्लाइमेट का निर्धारण, जिसे जलधारा समझ में आ रहा है, जिसे पर्वत पठार समझ में आ रहे हैं, महासागर समझ में आ रहे हैं, महाद्वीप समझ में आ रहे हैं, क्लाइमेट समझने में उसे समय नहीं लगेगा। तो ये ऐसे चल रहा है पूरा। और तो और एक जलधारा यहाँ से आते हुए इधर भूमध्य सागर, रोम सागर में भी घुस जाती है, यह भी है, लेकिन वो इंडिविजुअल अलग से आपको पढ़ना है। कुछ बची धाराओं को हम अलग से पढ़ेंगे। ये सीरीज मेंटेन हो रही है। पिछली साल एक और क्वेश्चन पूछा जलधारा से नहीं, लेकिन जिसको जलधारा आता है वही इसे सही कर सकता है। यहां पर आपको कोई एरिया मिलेगा, यहां पर आपको बरमूडा मिलेगा।
बड़ा खतरनाक पृथ्वी पर जगह है जिसके बारे में क्या कुछ नहीं कह दिया जाता है। भूत प्रेत रहते हैं, एलियंस रहते हैं, तमाम ऐसी बातें। और विज्ञान क्या कहता है? विज्ञान ये कह रहा है कि जैसे अगर आप बाल्टी में पानी को घुमाइए तो आप देखेंगे मध्य का जो पानी है, मध्य का जो जल है वो स्थिर रहता है, लगभग स्थिर रहता है, और किनारे पर खूब मूवमेंट हो रहा है। किनारे पर बाल्टी में खूब मूवमेंट हो रहा है, सर्किल बनी हुई है, बीच का पानी स्थिर रह गया। व्युत्क्रम दशाएं उत्पन्न होती हैं, पानी सड़ गया। नेचुरल रूल है, रुका हुआ सड़ जाएगा। जिसमें बहाव है, जिसमें फ्लो है, सफलता उसी को मिलेगी, वही फ्रेश रहेगा। और जो रुक गया खरगोश की तरह सो जाएगा, हार जाएगा, सड़ जाएगा। गड्ढे का पानी सड़ जाता है, नदी का नहीं सड़ता है। क्यों? क्योंकि नदी में बहाव होता है, गड्ढे में कोई बहाव नहीं होता है। पानी यहाँ सड़ गया। यहाँ पर बहुत तरह की वनस्पतियों और अजीब टाइप के जीवों का निर्माण हुआ। अभी बहुत कंफर्मेशन नहीं है क्या यहाँ मिल रहा है। इतना तक कहा जाता है कि इतना बड़ा राक्षस रहता है कि हवाई जहाज को भी खींच लेता है। तो यहाँ ग्रेविटेशनल फोर्स की भी चर्चा होती है कि स्थिति कुछ अलग है। अभी कारणों पर बहुत ज्यादा प्रकाश वैज्ञानिक नहीं डाल पाए, क्योंकि अध्ययन करने के लिए कोई बचता ही नहीं है, और प्रैक्टिकल जब तक ना हो तब तक तो अध्ययन पूरा नहीं होगा। और अगर हम बात करें थ्योरेटिकल की, तो थ्योरेटिकल सीधा दिख रहा है कि चारों ओर पानी बह रहा है तो बीच का पानी रुक गया, रुक गया तो सड़ गया, सड़ गया तो जैसे गड्ढे के पानी में जो है अजीब अजीब जीव हो जाते हैं, नुकसानदायक हो जाता है, वैसे ही ये तो महासागर है, तो महासागर में क्या होगा आप समझ रहे हैं। तो ये क्रम है, प्रश्नों की लिमिट नहीं है कि आप लिस्ट बना लीजिए, आप एक एक जलधारा खाली लिस्ट बना लीजिए, फिर गर्म है ठंडी है रटते रहिए, जीवन पर्यंत रटते रहेंगे। नहीं, गर्म भी दिख रही है क्यों है, ठंडी भी दिख रही है क्यों है, यानी कि पूरी जलधाराओं में जो सीधे ध्रुव की ओर से आ रही यह ठंडी है, ठीक है, और जो औसतन इधर ठंडी हो चुकी है इधर को आ रही है कनारी, यह प्रमुख में ये दो ठंडी है, बाकी सभी गर्म है। अब पता चला कि नॉर्वे के पास की जलधारा पूछ रहा है कि नॉर्वेजियन जो आपका करंट है वो कैसी होगी, तो नॉर्वे सोचेंगे कि अरे ये तो उत्तरी ध्रुव के पास है, ठंडे स्थान पे जलधारा भी ठंडी होगी। अरे भाई जलधारा क्यों ठंडी होगी? जलधारा तो गल्फ स्ट्रीम का हिस्सा है और गल्फ स्ट्रीम अति गर्म जलधाराओं में आती है, तो जलधारा ठंडी होने का प्रश्न नहीं है। जलधारा का दिशा देखिए, गर्म और ठंडा पता चल जाएगा। और दिशा नहीं समझ रहे हैं, यानी कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने वाली गर्म और ध्रुवों की ओर से विषुवत रेखा की ओर आने वाली ठंडी, एंगल सामने आपको दिख रहा है, मुझे नहीं लगता है किसी प्रकार की समस्या होगी। तो ये है उत्तरी अटलांटिक महासागर की जलधाराएं थीं, जिसमें से उत्तर विषुवत रेखीय जलधारा यह है, ठीक है। फिर खाड़ी गल्फ स्ट्रीम यानी कि सब कुछ जुड़ घट के यह बन रहा है। फिर उत्तर अटलांटिक ड्रिफ्ट ये बन रहा है जो कई शाखाओं में पूर्वी उत्तरी में विभक्त हो जा रहा है। और लेब्राडोर सागर की ओर से आने वाली लेब्राडोर जलधारा। सारी बातें आपकी बिल्कुल क्लियर हैं, कुछ अनक्लियर नहीं रहना चाहिए। फिर भी अगर कोई बात रह जाती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो, इसके संबंध में अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है पीडीएफ के लिए, आप वहां से पीडीएफ उठा सकते हैं, ले सकते हैं। आपको सब कुछ डिटेल में मिल जाएगा, फिगर सहित डिटेल में मिल जाएगा। आप चाहें तो वहां से ले सकते हैं पीडीएफ। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि और भी इस तरीके की वीडियोज आपको मिलती रहें। अगली क्लास में हम दक्षिणी अटलांटिक महासागर की जलधाराओं को पढ़ेंगे। तो जानबूझकर अलग-अलग इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि यहाँ से हमारे प्रश्न गलत ना होने पाएँ। चाहे तो हम एक साथ भी जलधाराएं पढ़ सकते हैं, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं है। अब कॉन्सेप्ट मिलाते हुए प्रश्न पूछ रहा है, सिर्फ गर्म और ठंडा नहीं पूछ रहा कि आप रट के चले जाएंगे, और रटने पर वैसे भी आपका गलत हो रहा था, इसलिए अब समझ कर पढ़िए, समझ के पढ़ने का जमाना है, इस जमाने के साथ चलिए। ठीक है, अगले वीडियो तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।